हलो नमस्कार दोस्तों तो कैसे आप लोग आसा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेंध आफ डिफ्यूजन के बारे में जिसका स्वाट फाम है यह लोडी और देखते हैं कि यह होता क्या हुआ है और यह कैसे हमारे डिवाइस को एफेट करते हैं लेयाउट के लिहाज से यह कैसे इंप्वाटेंट है और हमें किन चीजों का टेक केर करना चाहिए तो पिछले वीडियो में मैं बताया था यह लोडी तो उसी के बारे में हम डिसकस करने वाले हैं और एक बात और बता दूँ कि STI अगर आप लेयाउट डिजाइनर है तो आपको STI देखने को नहीं मिलेगा यह बाइडिफाल्ट मैनुफेक्चरर द्वारा या फेबरिकेटर कहें उनके द्वारा डिसाइड होता है जहां भी उनको इसपेस दिखेगा ओडी और एओडी के बीच में या फिर कोई dissimilar device से उसके बीच में अगर कोई space है तो उसके हिसाब से वह लोग वहां पर insulator बीच में place कर देते हैं और उसके बाद आपका device एक दूसरे device से isolate हो जाता है layout designer है तो आपको यह देखने को मिलने वाला नहीं है लेकिन इसका utilization आपको करना है ताकि आप बहतर से बहतर layout आप दे सके अपनी तरब से तो जो length आप diffusion होता है वह हमारा part होता है LD का ही layout dependent effect है तो suppose करें कि हम एक shape ले लेते हैं और यह है हमारा diffusion area तो यहां पर आप दोख रहे होंगे कि यह हमारा मालेजी की यह device हो गया और यह device में यह हमारा gate 1 है और यह है gate 2 मालेजी की कोई similar device ही रहा होगा और उसको हम लोगे ने तोड़ दिया है और दो finger में divide कर दिया है तो यह दोनों finger होगे उसके तो आपको पता होगा कि जो diffusion area होता है diffusion area क्या होता है वह area जहां पर हमारा implant किया जाता है source or drain को होता है तो जैसे यह area आपको दिख रहा होगा इसमें यह source है यह source again है तो यह पूरा का पूरा area जो होगा यह है हमारा diffusion area और यह ही कहलाता है diffusion यह इसी को od बोलते हैं लेकिन एक single device की अगर हम बात करें तो क्या होता है उस case में जो हमारा यह length होता है source का वही length होता है drain का तो length of source equal to length of drain लेकिन अब हम बात करें यह पूरे diffusion area की और इस gate को अगर कुल करें तो gate के left side में देखेंगे कि यह हमारा length है इसको नाम दे देते हैं yes यह, यह length है gate के एक side का, gate के दूसरे side का length अब हमारे पास इतना होगा, अब कुछ लोग कहेंगे कि इतना क्यों होगा, यह length इतना ही होना चाहिए, तो actually होता क्या है कि आपका gate होता है, वो gate ऊपर रखा जाता है आपके source or drain की, तो basically source or drain आपके जो manufacture किये जा रहे हैं, वो एक side time में source or drain बनाये जाएंगे, कुछ इस परकार से, तो यह हो जाता है, यह हो गया source area, यह हो गया drain area, यह हो गया source area, तो gate deposit किया जाता है, कुछ इस परकार से ऊपर, diffusion के, तो basically यहां अंदर अकर देखेंगे, तो यह वाला area एक side time पे, औ जाएगा, तो देखा जाए, तो यहां से ले करके, और यहां तक पूरा region एकी बार में, एकी साथ source or drain बनाये गए हैं, लेकिन implanting नहीं की गई है, अभी इसमें कोई भी implantation नहीं किया गया है, जब आपका gate deposit कर दिया जाता, उसके बाद इसमें अब doping की जाती है, तो doping अग होगी, तो आपका source drain, source drain बन गया यहां पर, इसके नीचे कोई doping नहीं हुई है, लेकिन यह connected है अभी, यह length तो connected ही है न, तो अब जो stress आ रहा है, source side के ओल, source पर ही आ रहा है, लेकिन drain side में stress अब नहीं आ रहा है, क्योंकि उस तर STI है ही नहीं, STI तो दूसरे वाले source पर तो drain का जो carrier mobility होगी, वो different different होगी, और इसी के card अब हमारा channel formation में problem होगी, और बीटी हमारा different में लेजा, तो इस gate के लिए, अब यह हो गया हमारा length, yes, यह, और इस gate के लिए, यह वाला length हो गया हमारा, yes, भी, अगर उसी साब से देखा जाए, तो इस gate के लिए, अब हमारा length जो हो गया, हो गया, yes, a1 और यह length हो गया, yes, b1, तो अब इस gate के लिए, यह gate 2 हो गया, यह gate 1 हो गया, तो इस gate के लिए, अब देखिए, यह वाला अगर मालीजे कि source region रहा होगा, तो source region अब काफी बढ़ा हो गया, हाला कि यहाँ पर discontinuity हो रहे इसके doping में, लेकिन stress वाइद देखेंगे, तो अब यहाँ पर यह वाला area जो है, वो stress ज्यादा phase करेगा, compared to यहाँ वाला drain होना चाहिए था, यह source होना चाहिए था, उस वाले reason से, तो अगर यह source area है, तो यहाँ पर अब यह drain area जो है, वो यहाँ पर less stress फिल करेगा, क्योंक कि यह वाला जो diffusion है, यह यहाँ तक है, तो यह सी diffusion length के variation की वज़ा से, लेलोडी का effect picture में आ जाता है, क्योंकि जो length of diffusion है, वो देखें, गेट के एक side और गेट के दूसरी side वो different है, स्वेम उसी परकार से, गेट के एक side और गेट के दूसरी side different है, तो इस gate के लिए, अब देख है, अब वो अलग-अलग है, तो यही length हमारा stress की वज़ा से mobility पर effect पड़ता है, mobility की वज़ा से हमारे channel formation पर effect पड़ता है, means बोले तो stressful voltage पर effect पड़ता है, तो यह होता है stress का effect, अब stress हमारा यह STI इसके 4 तरफ ही आता है, और 4 तरफ अगर STI आ रहा है, तो इस case में यह वाला region STI से ज़्यादा effected होगा, यह वाला region ज़्यादा effected होगा, जो यहाँ पर region होगा, वो वाला अब इतना effected नहीं होगा, तो आइदर यह अगर drain बन रहा है, तो drain में यह वाला region, अब जितना source phase कर रहा होगा, उतना drain वाला region नहीं phase कर रहा होगा, तो यही कहलाता है length of diffusion, तो अब माल लिजे कि यहाँ पर आपका एक dummy place कर दिया गया दोनों side, अब देखेंगे कि जो भी STI का effect पढ़ेगा, यहाँ यह STI है, अब यह STI इस पर, इस diffusion area पर effect डालेगा, तो यह हमारा e2 device तो है नहीं, तो अगर BT पर variation आ भी जाता है, तो हमको घंटा फड़न नहीं है, ठीक उसी परकार से इस side भी, अब यह STI हमारा है, और यह अगर कोई stress डालता भी है, तो यह हमारा dummy device है, अब यह dummy device पर अगर effect डालेगा भी, तो हमको उतना फरक नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि अब आपका जो यह source है, और यह यहाँ पर drain region है, अब वो directly STI, जो stress मिल आए, वो इस पर directly आ नहीं रहा है, और stress जो आ रहा होगा, यहाँ पर आएगा, यहाँ की mobility पर अगर फरक भी पर जाए, तो कोई दिक्कर नहीं है हमको, क्योंकि यह हमारा active device नहीं है, हमारा active device है, अब वो completely safe रहेगा, यह वाला region safe ही है, तो इस परकार से जो हमारा stress हो जाता है active devices के, और matching devices में यह यलोडी effect को हटाना बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा होता है, इसलिए हमें dummy devices की आउसकता होती है, और यह necessary है, तो आसा करता हूँ कि यलोडी जो है, वो आपको समझ में आया होगा, फिर भी अगर कोई doubt है, तो उसके लिए comment box है, मिलते हैं अगले वी अखिर शाइब करना मतुलिए।